नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं विवेक। Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी पूरी तैयारियों में जुटी हुई है। बीजेपी Madhya Pradesh में पांचवी बार सत्ता में काबिज होने के लिए कोई भी कोर कसर छोड़ने को तैयार नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब पार्टी ने प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी करी तो उसमें तीन केंद्रीय मंत्री सहित सात सांसदों को चुनावी मैदान पर उतार दिया। दरअसल बीजेपी अपनी कमजोर कड़ी वाली सीटों को बदलने की तैयारी में है, फिर वह चाहे Madhya Pradesh के कैबिनेट मंत्री की हो या फिर किसी बड़े कद्दावर नेता की ही क्यों न हो। सूत्रों के हवाले से खबर यहां तक आ रही है कि एक दर्जन मंत्रियों को संकेत मिल रहे हैं कि उनके टिकट कट सकते हैं। इसके अलावा दो दर्जन से अधिक विधायकों के नाम हैं जिनके टिकट कटने की आशंका जताई जा रही है। भाजपा प्रत्याशियों की दूसरी सूची में यह स्पष्ट कर दिया कि हर सीट पर केंद्रीय नेतृत्व की नज़र है और वह अपने सर्वे और गोपनीयता के फीडबैक के आधार पर फैसला कर रहा है। बताया ये जा रहा है कि दूसरी सूची में अधिकांश ऐसे नेताओं को मैदान में उतार दिया गया जिनका नाम तो प्रदेश सूची में भेजा ही नहीं गया था और ना ही प्रदेश स्तर पर कोई उनके नाम पे सर्वे हुआ था। चुनाव समिति की बैठक में भोपाल भेजी गई सूची में उनका नाम भी नहीं था। जिन नाम पर मोहर लगी है उनके नाम पे कोई चर्चा ही नहीं हो रही थी। सूत्रों का कहना है कि पार्टी जल्द ही अगली सूची जारी कर सकता है, यानी कि कहा यह जा रहा है कि 2 अक्टूबर से 4 अक्टूबर के बीच भाजपा अपनी अगली सूची जारी कर सकती है, जिसमें ऐसी सीटों पर पार्टी के कुछ सांसद व बड़े नेताओं को मैदान में उतारने की तैयारी में है पार्टी, जहां कांग्रेस लगातार जीतती आ रही है। कांग्रेस के कुछ बड़े नेताओं को भी हराने के लिए भाजपा अपने सांसदों को मैदान में उतारने की तैयारी कर रही है। अगर बात करें मंत्रियों की, तो Madhya Pradesh के बुंदेलखंड में पाँच में से तीन मंत्रियों के टिकट कट सकते हैं, ये ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा विंध्य के दो मंत्रियों को टिकट कटने के कयास लगाए जा रहे हैं। इनमें से वह मंत्री भी शामिल है जिनकी शिकायत पार्टी शीर्ष नेतृत्व तक पहुंच चुकी है। ऐसे में मंत्रियों को भी यह चीज़ के संकेत मिल गए हैं। सूत्रों का कहना है कि पिछले दिनों भाजपा के प्रवासी विधायकों को प्रदेश की विधानसभा क्षेत्र में जिम्मेदारी सौंपी गई थी। दूसरे प्रदेश से आए इन विधायकों ने कहा था, गया था इनको कि अपने स्तर पर पार्टी की नब्ज टटोल कर पार्टी का जो भी सर्वे हो उसकी वर्तमान स्थिति विधायकों की भी उसका पूरा आकलन कर पूरी रिपोर्ट केंद्रीय नेतृत्व को सौंपे। कहा यह जा रहा है कि जो रिपोर्ट सौंपी गई है प्रवासी विधायकों के द्वारा, उसके बाद केंद्रीय नेतृत्व के पांव से जमीन ही खिसक गई। रिपोर्ट में 50 से ज़्यादा विधायकों की स्थिति बेहद कमज़ोर बताई जा रही है। इसमें से 10 से 15 मंत्री भी शामिल हैं। रिपोर्ट में सांसदों की स्थिति के फीडबैक भी दिए गए हैं। सूत्रों का कहना है कि प्रवासी विधायकों की रिपोर्ट के आधार पर ही शीर्ष नेतृत्व ने दूसरी सूची में प्रस्तावित नाम को बदलकर केंद्रीय मंत्री सहित सात सांसदों को चुनावी मैदान पर उतार दिया।
इसी रिपोर्ट के आधार पर 10 से 15 मंत्रियों सहित 50 विधायकों के टिकट काटने की तैयारी भारतीय जनता पार्टी कर रही है। अब किस तरह की परिस्थितियां बनेंगी ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन जिस तरह की भारतीय जनता पार्टी तैयारी में लगी है, सात केंद्रीय मंत्री सहित सांसदों को चुनावी मैदान पर उतार दिया। अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आने वाले समय में जो सूची जारी होगी उस पर कई मंत्रियों के, Madhya Pradesh सरकार में कई मंत्रियों के टिकट कट सकते हैं और उसमें जो रिपोर्ट सौंपी गई है उसमें 50 से ज़्यादा विधायकों की स्थिति क्षेत्र में ठीक नहीं बताई जा रही।